नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Gyan Lo में। आज हम एक्सरसाइज करेंगे जो चैप्टर फाइव है class nine science NCERT book का। कुछ क्वेश्चन हम इसके सोल्व कर चुके हैं, बाकी ये क्वेश्चन आज हम सोल्व करेंगे। तो चलिए, पहला जो क्वेश्चन है उसके अंदर हमें क्या करना है, make a comparison and write down ways in which plant cells are different from animal cell. कि जो प्लांट सेल है वो एनिमल सेल से किस तरह से डिफरेंट है, तो उसके हमें कंपैरिजन बनाने हैं। तो सबसे पहले जो है अगर हम इसकी बात करें, जो हमारी प्लांट सेल यहाँ पे हम लिख लेते हैं, यहाँ पे प्लांट सेल लिख लेते हैं और यहाँ पे लिख लेते हैं एनिमल सेल। तो इनके बीच में क्या डिफरेंस है वो हम देखते हैं। सबसे पहले तो जो प्लांट सेल होती है, अगर इनके हम अंदर हम सेल वाल देखें तो सेल वाल जो है इनके अंदर प्रेजेंट होती है। तो ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं चैप्टर में कि इनके अंदर जो सेल वाल प्रेजेंट होती है, लेकिन एनिमल में जो है ये एब्सेंट होती है। अब जो प्लांट होते हैं इनको क्यों ज़रूरत होती है, क्योंकि ये स्टेशनरी रहते हैं। सीजनली ये जो जब सीज़न चेंज होते हैं गर्मी सर्दी में, तो इनको जो है एक तरह की कवरिंग की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन एनिमल मूव कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह। तो इसलिए सेल वाल की बात करें तो पहला तो हो गया जो सेल वाल है वो जो है प्लांट के अंदर प्रेजेंट होती है और एनिमल के अंदर एब्सेंट होती है। और दूसरी अगर हम बात करें जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस की बात करें तो जो न्यूक्लियस है वो दोनों के अंदर ही प्रेजेंट होता है। लेकिन अगर हम प्लांट सेल की बात करें तो ये जो है one side of the cell रहता है, ये वन साइड पे रहता है ऑफ the cell. और ये जो है अगर इसके अंदर एनिमल के बा, अंदर बात करें तो ये सेंटर में रहता है न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस के अंदर आप ये इसको समझ सकते हैं। उसके बाद जो शेप ऑफ the cell की बात करें, जो सेल वाल हमने बात की, इसी तरह से शेप ऑफ अगर सेल की बात करें तो वो किस तरह की होगी। शेप ऑफ सेल जो है अगर हम बात करें प्लांट के अंदर तो ये जो है रेक्टेंगुलर शेप की हो सकती है या स्क्वायर शेप की होती है, इस तरह से ये होती है, यानी कि इसके एजेस होते हैं इस तरह से। लेकिन अगर हम एनिमल के अंदर बात करें तो एनिमल के अंदर जो है ये राउंड और इरेगुलर शेप की हो सकती है, जैसे कि इस तरह की हो गई, राउंड की शेप की हो गई या इरेगुलर शेप की हो गई, तो इस तरह की ये होती है। तो शेप ऑफ the cell से भी आप इसको जो है कंपेयर कर सकते हैं। उसके बाद जो है जो लाइसोसोम्स होते हैं, लाइसोसोम्स, अब जो लाइसोसोम्स हैं ये किस में प्रेजेंट होते हैं, ये हमारे प्रेजेंट होते हैं अगर हम बात करें एनिमल्स के अंदर, तो यानी कि एनिमल सेल के अंदर, तो एनिमल्स के अंदर ये प्रेजेंट होते हैं। और लाइसोसोम्स जो हैं रेयरली मिलते हैं जो हमारे प्लांट होते हैं, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि ये रेयरली ही फाइंड आउट होते हैं। तो इतने सारे डिफरेंस होते हैं। इसके अलावा जो है अगर हम वैक्यूल्स की बात करें, वैक्यूल्स यानी कि जो आपको खाली स्पेस सा दिखता है, जो हमने सेल्स के बारे में बात की थी कि उनके बीच में एक, जैसे कि मान लीजिए प्लांट सेल की बात कर लें इस तरह से, और बीच में जो है इस तरह का स्पेस हो, खाली जो है इस तरह के खाली से स्पेस आपको दिखते हैं, तो जो, जो वाइट से कलर के आपको दिखते हैं जब हम सेल का स्ट्रक्चर देखते हैं। तो जो वैक्यूल्स हैं वो अगर हम बात करें तो वैक्यूल्स हमारे अगर प्लांट सेल में बात करें तो प्लांट में वो काफ़ी बड़े होते हैं, तो लार्ज होते हैं वैक्यूल्स, यानी कि बड़े वैक्यूल्स होते हैं। और अगर इसी तरह से इसके अंदर बात करें एनिमल्स में तो वो स्मॉल स्मॉल होते हैं, स्मॉल वैक्यूल्स होते हैं, तो इसके अंदर ये स्मॉल होते हैं और प्लांट के अंदर ये काफ़ी लार्ज होते हैं, काफ़ी बड़े होते हैं। तो इस तरह से देखिए काफ़ी सारे कंपैरिजन कर सकते हैं। अगर आपने चैप्टर को अच्छी तरह से रीड किया है तो ये जो कंपैरिजन है आप काफ़ी कर सकते हैं, इसके अंदर कितने ही कंपैरिजन कर लीजिए। तो चलिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम कर लेते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास वो क्या है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, how is prokaryotic cell different from eukaryotic cell. अब प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल के बारे में भी हमने पढ़ा था, तो वो भी हम देख लेते हैं कि जो प्रोकैरियोटिक सेल है और जो यूकैरियोटिक सेल है वो होते क्या है, तो उसके बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पे लिख लेते हैं जो प्रोकैरियोट हैं और यहाँ पे लिख लेते हैं जो यूकैरियोट हैं, तो शॉर्ट फॉर्म में हम लिख लेते हैं। तो सबसे पहले जो प्रोकैरियोटिक अगर सेल है इनकी हम बात करें, जो इनका न्यूक्लियर रीजन होता है यानी कि जो न्यूक्लियस होता है, तो न्यूक्लियर रीजन की बात करें तो न्यूक्लियर रीजन जो है वेल डिफाइंड नहीं होता, तो आप इसको लिखेंगे नॉट वेल डिफाइंड। तो न्यूक्लियर रीजन इसका वेल डिफाइंड नहीं होता, जिसके कारण इसको एक नाम भी दिया जाता है जो न्यूक्लियोइड होता है, क्योंकि इसके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है वो एब्सेंट होती है। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर होती है और इसको एक नाम दिया दिया जाता है क्योंकि जो इसके अंदर सेल सॉरी जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है एब्सेंट है तो न्यूक्लियोइड इसको नाम दे दिया जाता है। यूकैरियोटिक के अंदर जो है न्यूक्लियर रीजन होता है और ये वेल डिफाइंड होता है, तो इसके अंदर जो है वेल डिफाइंड न्यूक्लियर रीजन होता है और ये जो है एक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी इसके अंदर प्रेजेंट होती है। तो ये जो चीज़ है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी इसके अंदर प्रेजेंट होती है। तो पहला तो डिफरेंस यही हो गया। दूसरा डिफरेंस देखें इसके अंदर कि जो इसके अंदर होते हैं, जो अगर हम बात करें प्रोकैरियोट्स के, तो इसके अंदर जो सेल ऑर्गेनल्स हैं, जो सेल ऑर्गेनल्स होते हैं हमारे सेल ऑर्गेनल्स, वो जो है मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होते, मेम्ब्रेन बाउंड वो नहीं होते। लेकिन इसके अंदर जो है मेम्ब्रेन बाउंड, तो हम शॉर्ट फॉर्म में लिख रहे हैं मेम्ब्रेन बाउंड जो सेल ऑर्गेनेल प्रेजेंट होते हैं, तो सेल ऑर्गेनेल्स जो हैं इसमें प्रेजेंट होते हैं। तो दूसरा डिफरेंस ये हो गया, यानी कि मेम्ब्रेन का ही डिफरेंस हो गया। एक तो जो है जो सेल ऑर्गेनेल्स के ऊपर भी, और इस तरह से जो न्यूक्लियस पे सेल मेम्ब्रेन है वो भी इसमें प्रेजेंट है दोनों में। उसके बाद जो है अगर बात करें इनके साइज़ की, तो जो प्रोकैरियोट्स होते हैं काफ़ी स्मॉल होते हैं, ये काफ़ी स्मॉल रहते हैं। स्मॉल का मतलब क्या है, ये लगभग वन से टेन माइक्रोमीटर की रेंज के होते हैं। माइक्रोमीटर क्या होता है, एक माइक्रोमीटर की बात करें ten raise to power six metre, इतने जो है स्मॉल ये हो सकते हैं। और इनका जो यूकैरियोटिक होते हैं ये लगभग जो है फाइव से हंड्रेड माइक्रोमीटर तक की रेंज में पाए जाते हैं। तो दूसरा साइज़ का डिफरेंस आ गया इनके बीच में। और अब बात करें अगर क्रोमोसोम्स की बात करें तो क्रोमोसोम्स, तो यहाँ पे अगर हम बात करें सिर्फ सिंगल क्रोमोसोम्स इसके अंदर होते हैं, सिंगल क्रोमोसोम्स, तो यहाँ पे लिख सकते हैं। इसके अंदर जो है मोर देन जो यूकैरियोटिक सेल होती है, मोर देन जो हमारा वन क्रोमोसोम है उससे ज़्यादा जो है होते हैं, तो मोर देन वन क्रोमोसोम्स इसके अंदर होते हैं। तो इतने सारे डिफरेंस हैं, ये भी आप जो है ईजिली जो है लिख सकते हैं अगर आपने अच्छी तरह से इसके बेसिक क्लियर किए हैं, जो Fundamental unit of life है, तो इस तरह से जो है आप इसको सोल्व कर सकते हैं। चलिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ले लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what happen if the plasma membrane rupture और ब्रेक डाउन, यानी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन अगर टूट जाए तो क्या होगा। अब देखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होती है हमारे पास, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसको एक आप दूसरा नाम भी दे सकते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन को, कौन सा, selectively permeable membrane, selectively permeable membrane. अब इसको ये जो नाम दिया है ये क्यों दिया है हमने, सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन नाम क्यों दिया है, क्योंकि ये सिलेक्टिव चीज़ों को ही, सिलेक्टिव मॉलिक्यूल्स को ही पार करने देती है, एक्सचेंज करने देती है। जैसे मान लीजिए एक तरह का ये बैरियर है और यहाँ से जो आवागमन होगा वो सिलेक्टिवली चीज़ों का ही होगा, तो इसलिए इसको सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। अब अगर ये ही डैमेज हो जाए, जैसे कि हम बात कर रहे हैं इसके अंदर कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन रप्चर हो जाए, ब्रेक हो जाए, तो ये जो आवागमन है ये हमारा बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, कोई भी मॉलिक्यूल पार कर लेगा, कोई भी बाहर जाएगा। इससे क्या होगा, जो हमारा एक्सचेंज ऑफ मटेरियल है उसकी सराउंडिंग के साथ वो नहीं होगा। जैसे कि हम आवागमन ये देख रहे हैं, यानी कि इसकी सराउंडिंग क्या है, इस सेल के इसके बाहर की जो चीज़ें हैं तो वो उसके साथ आवागमन नहीं होगा। तो इसलिए जो है सेल क्या हो जाएगी, मर जाएगी, हमारी डाई हो जाएगी और डिसअपियर हो जाएगी उसके अंदर से जो फोटोप्लाज्मिक मटेरियल होता है, तो उसके कारण से वो डाई हो जाएगा। तो इस ये होता है अगर प्लाज्मा मेम्ब्रेन ब्रेक हो जाती है तो, यानी कि एक तरह से सेल ही ख़त्म हो जाती है अगर ये पूरा ऑस्मोसिस का सिस्टम ही अगर हमारा ख़त्म हो जाए तो ये हमारा होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन ब्रेक होने से। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, what would happen the life of a cell if there was no Golgi apparatus. तो यहाँ पे क्या है, गोल्गी अपरेटस है। अगर यहाँ पे गोल्गी अपरेटस ना हो तो क्या होगा। अब देखिए पहले तो जो गोल्गी अपरेटस है इसका काम क्या होता है, तो इसके जो है तीन काम होते हैं। एक तो इसका काम होता है स्टोरेज करना, तो स्टोरेज ये करती है। दूसरा जो होता है फिर पैकिंग करती है, किसकी, सब्सटेंसेस की, और फिर जो है ये पैकिंग करती है। और जो इसका तीसरा काम है मैन्युफैक्चर करना, तो मैन्युफैक्चर करके स्टोर करना और पैकिंग करना, ये तीनों काम इसके गोल्गी अपरेटस के हैं। अगर जो है सेल डिसेबल हो जाए पैकिंग और डिस्पैचिंग करना तो क्या होगा, तो विदाउट गोल्गी अपरेटस तो ये हो ही होगा ही नहीं, यानी कि स्टोरेज, पैकिंग और मैन्युफैक्चरिंग कुछ भी नहीं होगी। तो गोल्गी अपरेटस जो है हमारा फॉर्मेशन ऑफ सेल्स में जो है काम आता है। तो एब्सेंस ऑफ अगर गोल्गी अपरेटस होगा तो सेल्स बनेंगी ही नहीं, तो इतना ज़रूरी होता है जो हमारा गोल्गी अपरेटस होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which organelle is known as the power house of the cell, यानी कि power house of the cell जो है किस ऑर्गेनल को बोला जाता है। तो इसका जो आंसर रहेगा वो होता है हमारा माइटोकॉन्ड्रिया। तो जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है इसको पावर हाउस बोला जाता है किसी भी सेल का, इसको power house of the cell के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो है एनर्जी को रिलीज़ करता है, ये एनर्जी जो रिक्वायर्ड होती है डिफरेंट एक्टिविटी ऑफ लाइफ के लिए वो रिलीज़ करता है। तो एनर्जी दे रहा है, यानी कि कोई पावर हाउस ही हुआ सेल के लिए तो। और जो माइटोकॉन्ड्रिया है ये जो एनर्जी को रिलीज़ करता है किस फॉर्म में रिलीज़ करता है, एटीपी की फॉर्म में रिलीज़ करता है। एटीपी यानी कि अगर इसकी फुल फॉर्म देखें एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट जो है इसका नाम होता है एटीपी का। तो एटीपी मॉलिक्यूल्स की फॉर्म में ये उसको लिबरेट करता है, जो छोड़ता है, इसेंशियल होती है ये जो एनर्जी है जो कि केमिकल एक्टिविटी ऑफ लाइफ की होती है उनके लिए। तो इसलिए जो एटीपी है वो भी जो है energy currency of the cell, इसको आप बोलेंगे energy currency of the cell. ये हो गई एनर्जी करेंसी। और पावर हाउस क्या हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया। तो इस तरह से इनको आप समझ सकते हैं कि जो माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell बोला जाता है और एटीपी को एनर्जी करेंसी बोला जाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, where do the lipids and proteins constituting the cell membrane get synthesised, यानी कि प्रोटीन और लिपिड जो हैं कहाँ पर बनते हैं सेल मेम्ब्रेन के, वो हमें बताने हैं। तो लिपिड और जो प्रोटीन्स होते हैं ये हमारे बनते हैं ई आर पर।
ई आर के अंदर बनते हैं। ई आर का क्या मतलब है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो इसका जो पूरा नाम है वो क्या है? एंडोप्लाज्मिक, और आर क्या है हमारा? रेटिकुलम। तो ये होता है रेटिकुलम। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर जो है प्रोटीन और लिपिड्स जो है सिंथेसाइज होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास वो क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, how does amoeba obtain its food. Amoeba जो है वो फूड कैसे खाता है? तो देख, देखिए एक प्रोसेस होती है एंडोसाइटोसिस। एंडोसाइटोसिस जो है इस प्रोसेस के थ्रू जो है अमीबा जो है अपना फूड लेता है। अब ये प्रोसेस क्या है? अब देखिए जो इसकी सेल मेम्ब्रेन होती है अमीबा की, अगर हम सेल मेम्ब्रेन की बात करें तो इसकी जो सेल मेम्ब्रेन है काफ़ी फ्लेक्सिबल होती है। तो सेल मेम्ब्रेन क्या होती है? फ्लेक्सिबल, यानी कि वो एक्सपेंड हो सकती है और कॉन्ट्रैक्ट होती है, एक्सपेंड होती है और कॉन्ट्रैक्ट होती है। इसके कारण से क्या होता है, वो अमीबा जो है आगे चल पाता है। मान लीजिए इस तरह से अमीबा का कोई स्ट्रक्चर है, तो अमीबा जो है जो है कॉन्ट्रैक्शन होगी इसके अंदर और एक्सपेंडेशन होगी, जिससे कि ये आगे की तरफ चलता है। तो इससे क्या होता है, जो इसका कोई भी जो फूड इसके रास्ते में आता है ये उसको ट्रैप कर लेता है, यानी कि अपना एक जो है उसके ऊपर एनवलप बना लेता है, उसको ट्रैप कर लेता है। और इससे क्या होता है, ये फिर एक डाइजेस्टिव एंजाइम छोड़ता है जो अमीबा होता है, जो कि इस फूड को डाइजेस्ट करने में हेल्प करते हैं। तो इस तरह से जो है फूड को ट्रैप करके ये खाता है। और इसी प्रोसेस को जो है, यानी कि जो फूड को इस तरह से अंदर कवर कर लेना, तो ये असिस्ट होती है हमारी सूडोपोडिया प्रोसेस से। सूडोपोडिया यानी कि वही जो है आगे इसका फैलाव होना, फैलाव करके घेर लेना किसी फूड को, तो इस तरह से पूरा काम होता है क्योंकि ये काफ़ी फ्लेक्सिबल होता है। तो इस तरह से जो अमीबा है अपना फूड जो है वो लेता है और फिर जो डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं वो छोड़कर उनको वो डाइजेस्ट कर लेता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, व्हाट इज़ ऑस्मोसिस. ऑस्मोसिस क्या होता है? अब ये ऑस्मोसिस जो है ये होती है मूवमेंट ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स। तो मूवमेंट ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स क्या है कि मूवमेंट ऑफ जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, वाटर मॉलिक्यूल्स हैं उनका हायर कंसंट्रेशन से हमारा लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जाना, किसका? वाटर मॉलिक्यूल्स का। तो ये ऑस्मोसिस प्रोसेस होती है, या कहें कि high higher concentration to a region of lower concentration through a semi permeable membrane. हमारे पास एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती है जिसे हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जो है वाटर मूव करता है, इसी को हम बोलते हैं ऑस्मोसिस। तो ये प्रोसेस ऑस्मोसिस कहलाती है। अब इसी ऑस्मोसिस प्रोसेस के ऊपर जो बेस है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास वो हम देख लेते हैं।
Carry out following osmosis experiment. हमें कैरी आउट करने हैं ये ऑस्मोसिस एक्सपेरिमेंट। हमें फोर पिल्ड पोटैटो लेने हैं, यानी कि छिले हुए हमने पोटैटो ले लिए, उनके आधा आधा पोटैटो ले लिया और उसके ईच वन में से हमने उसको पोटैटो कप बना लिया। यानी कि आपने क्या किया, पहले तो जी इस तरह से हाफ जो है आलू ले लिया और उसके अंदर से फिर जो है आपने पूरा जो अंदर से निकाल लिया और एक परत छोड़ दी, एक कप सा बना लिया, इस तरह से एक कप सा बना लिया हाफ जो पोटैटो है उसका, इस तरह से। इस तरह से कहता है कि हमने जो है कितने बनाने हैं, फोर पिल्ड पोटैटो लेने हैं हाफ। इस तरह से आपने फोर पिल्ड पोटैटो ले लिए, चार ले लिए, ठीक है। One of these potato cup should be made from a boiled potato. अब कहता है कि एक जो है वो बॉइल्ड पोटैटो से बना होना चाहिए, यानी कि आलू को बॉयल किया हमने, उबाला और फिर उससे ये बनाया, और बाकी के तीनों जो है उनको बॉयल नहीं किया, ये ध्यान रखना है। तो हमने इस पर लिख दिया है बॉइल्ड पोटैटो का हमने ये बनाया है। तो अब हमने क्या करना है, put each potato cup in a trough container water. अब हमने जो है एक कंटेनर कंटेनिंग वाटर जो है, मान लीजिए इस तरह से कोई वाटर है और वहाँ पर इनको रख देना है, इस तरह से हमने रख दिया एक पोटैटो को, कोई भी आप ले लीजिए। तो कीप, अब हमें क्या दिया है, keep cup A empty, A को हमें एम्प्टी रखना है। Put one teaspoon sugar in cup B, इसको तो हमने मान लीजिए ये कप ए है और इसको हमने रखना है एम्प्टी, ई लिख दिया। और दूसरे के अंदर हमने कप बी के अंदर एक शुगर डाल दी, इसके अंदर हमने चीनी डाल दी एक स्पून, ठीक है, इसके अंदर शुगर डाल दी और साल्ट डाल दिया सी के अंदर, ये बी है हमारा, और सी के अंदर हमने डाल दिया साल्ट, यहाँ पे हमने डाल दिया साल्ट डाल दिया। तो put one teaspoon of sugar in boiled potato cup D, अब यहाँ पर भी हमने शुगर डाल दी, जो बॉइल्ड पोटैटो कप है वहाँ पर भी शुगर डाल दी। ये खाली है, ये शुगर, ये साल्ट, और इसमें बॉइल्ड पोटैटो में भी शुगर डाल दी। कीप दिस, इनको दो घंटे तक हमने रखा। तो ऑब्जर्व किया four potato cups and answer the following. तो हम उनको ऑब्जर्व करके इन चीज़ों के आंसर देने हैं। एक्सप्लेन पहला, why water gather in the hollowed portion of B and C, कि यहाँ पे जो है होलो पोर्शन होता है जो आलू का, उसमें वाटर क्यों गैदर हुआ। अब देखिए यहाँ पे शुगर है, यहाँ पे साल्ट है। अब जो, जो हमने यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कंटेनर है, पानी का कंटेनर है जिसमें हमने इसको रख दिया है इस तरह से। अब पानी का आवागमन होगा दोनों ही प्रोसेस में, चाहे शुगर हो चाहे साल्ट हो, क्योंकि कंसंट्रेशन जो है लो और हाई की तरफ जो है ये मूव करेगा, साल्ट की तरफ जो मूव करेगा और शुगर से इस तरह ही से मूवमेंट होगा। तो मूवमेंट होगा अगर, ये हम पूरा डिस्कस कर चुके हैं पहले चैप्टर में, जब मूवमेंट होगा तो यहाँ पर हमें आवागमन दिखेगा। तो इसलिए होलोड जो पोर्शन है बी एंड सी के, वहाँ पर वाटर गैदर हो जाता है, एक्यूमुलेट हो जाता है।
क्योंकि वाटर कंसंट्रेशन का डिफरेंस होता है। तो ये क्यों होता है? हमारा वाटर कंसंट्रेशन के कारण होता है, वाटर कंसंट्रेशन का डिफरेंस होता है, यानी कि हायर से लोअर की तरफ साल्ट में और इसी तरह से शुगर में लोअर से हायर की तरफ वो मूव करेगा। अब दूसरा अगर हम देखें, why is potato A necessary for this experiment. A क्यों हमने ये क्यों लिया खाली वाला? क्योंकि जो ए पोटैटो है वो ज़रूरी है ताकि हम चेंज को देख सकें, बी में क्या हो रहा है, सी में क्या हो रहा है, डी के अंदर क्या हो रहा है, तो इस सारे चेंज को देख सकें। अब देखिए जो ए है ये कोई भी चेंज इन वाटर फ्लो नहीं दिखाएगा क्योंकि ये खाली है, इसके अंदर ना शुगर है ना साल्ट है, कुछ भी नहीं है, तो ये कोई भी प्रोसेस नहीं दिखाएगा, ऑस्मोसिस की प्रोसेस ये नहीं दिखाएगा। तो इसीलिए जो है हमने ये लिया है। अब अगर हम बात करें explain why water does not gather in hollowed out portion A and D. A के अंदर कुछ नहीं है तो इसलिए यहाँ तो वाटर की जो ऑस्मोसिस है वो होगी नहीं, नहीं। लेकिन यहाँ पे देखिए जो ये डी कप था, ये डी कप हमने बॉयल किया था, अब इसकी जो सेल हैं वो डेड हो जाती हैं। सेल अगर डेड हो गई तो ऑस्मोसिस प्रोसेस होगी नहीं, यानी कि ए और डी जो है दोनों ही ऑस्मोसिस प्रोसेस नहीं दिखाएंगे, ये तो खाली के कारण। और ये क्यों नहीं दिखाएगा? क्योंकि इसकी सेल जो है डेड हो चुकी हैं, चाहे आपने इसके अंदर शुगर भी डाल दिया है तब भी। तो इसीलिए जो है आप इस तरह से इसको समझ सकते हैं। इसी तरह से एक और हमारे पास क्वेश्चन आता है इसके अंदर कि which type of cell division is required for growth and repair of body, यानी कि कौन सी टाइप ऑफ सेल जो है यहाँ पे नहीं दिया, कौन सी टाइप ऑफ सेल जो है डिवीज़न जो हमारी ग्रोथ के लिए या रिपेयर के बॉडी के लिए ज़रूरी है। तो इसके अंदर दो चीज़ें आती हैं, ये हम डिस्कस कर रहे हैं। माइटोसिस होती है एक हमारे पास और दूसरी हमारे पास होती है मियोसिस। तो ये हमारे पास होती है, तो माइटोसिस और मियोसिस हमारे पास होती है। माइटोसिस क्या है? एक टाइप ऑफ सेल डिवीज़न है जो कि ग्रोथ और रिपेयर के लिए हमारे काम आती है। ये किसके लिए काम आती है? ग्रोथ एंड रिपेयर के लिए ये काम आती है। और जो ये मियोसिस है ये वो सेल डिवीज़न है जो गैमेट्स के बनाने के काम आती है, तो गैमेट्स को ये बनाती है। तो इस तरह से पूरी एक्सरसाइज हम सोल्व कर चुके हैं और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल Gyan Lo पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।